हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को फिर से मेरा चैनल Taharun cooking पर स्वागत है। आज आपको बनाकर दिखाऊंगी chicken biryani कैसे बनते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके पास बेल घंटी को बजा दीजिएगा। दोस्तों, मैंने chicken biryani के लिए सारा सामान ले लिया है। दोस्तों, मैंने यहाँ चिकन दो किलो लिया है, उसमें दो चम्मच नमक डाल देंगे और दही भी डाल देंगे। दोस्तों, मैं यहाँ सौ ग्राम दही डालूंगी। हम सभी को अच्छे से हाथ से मिला देंगे। दोस्तों, मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब इसको ढक के रख देंगे। और दोस्तों, मैंने अदरक लहसुन लिया है, उसको भी अच्छे से साफ करके पेस्ट बना देंगे। दोस्तों, मैंने यहाँ आधा किलो प्याज काटूंगी। दोस्तों, मैंने आधा किलो प्याज काट दिया है। दोस्तों, मैंने गाजर काट दिया है लंबे साइज में और मैंने ग्रीन मटर लिया था, उसको निकाल के रख दिया है। मैंने तीन टमाटर लिया था, उसको मैंने लंबा साइज में काट दिया है। आठ हरी मिर्च लिया था, उसको भी मैंने लंबा साइज में काट दिया है। दोस्तों, हम चूल्हा में कढ़ाई बिठाएंगे। कढ़ाई गर्म हो जाने से हम घी डालेंगे। दोस्तों, मैं यहाँ डेढ़ सौ ग्राम घी डालूंगी और रिफाइंड का तेल भी डालूंगी। मैंने यहाँ रिफाइंड तेल डाल दिया है। मैंने यहाँ डेढ़ सौ ग्राम भी रिफाइंड तेल डालूंगी। दोस्तों, तेल गर्म हो जाने से हम प्याज डालेंगे। दोस्तों, मैं यहाँ आधा प्याज डालूंगी फ्राई करने के लिए, आधा प्याज रखूंगी चिकन को पकाने के लिए। दोस्तों, हम प्याज अच्छे से फ्राई करना है। दोस्तों, हमारा प्याज लाल हो गया है, हम अब इसको निकाल देंगे कटोरा में। और हमने गाजर काट कर रखा था, उसको भी डाल देंगे। दोस्तों, हम गाजर को भी अच्छे से फ्राई करेंगे। हमने प्याज जिस तरह लाल किया है उसी तरह हम गाजर को फ्राई करना है। दोस्तों, हमारा गाजर भी अच्छे से हो गया है, हम इसको निकाल देंगे। दोस्तों, हमने अच्छे से फ्राई कर दिया है और उसमें शुगर डालेंगे। मैं यहाँ पचास ग्राम शुगर डालूंगी। दोस्तों, और हम उसमें डालना है बिरयानी का मसाला, तो हम इसमें तीन चम्मच बिरयानी मसाला डाल देंगे और सभी को अच्छे से मिलाएंगे।
बिरयानी मसाला फ्राई किए हुए प्याज और गाजर के साथ अच्छे से मिला देंगे और मिला के अच्छे से ढक के रख देंगे ताकि हमें जो शुगर डालते उसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए। और हमें बाकी प्याज को वही तेल के कढ़ाई में डालेंगे। सारा का सारा प्याज डाल के हमको अच्छे से चार से पाँच मिनट तक ऐसे भुनना है। तो दोस्तों हमने हरी मिर्च काट कर रखे तो उसको भी डाल देंगे। प्याज के साथ में इसको भी भुनना है। हम उस प्याज के साथ भूनेंगे। दोस्तों प्याज लाल हो जब हो जाएगा हम उसी में कस्तूरी मेथी डालेंगे। दोस्तों हमारा प्याज लाल हो गया है। हम चार से पाँच चम्मच ऐसे कस्तूरी मेथी डालेंगे। दो मिनट तक इसको भी भुनेंगे। दोस्तों हमने अच्छे से भून लिया है और हमने अदरक का अदरक लहसुन जो पेस्ट किया था, हम सभी अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। अदरक लहसुन पेस्ट को हम अच्छे से भूनेंगे और तीन से चार तेज़पत्ता भी डालेंगे। दोस्तों हम चार मिनट तक अदरक लहसुन का पेस्ट भूनने के बाद हम सूखा मसाला पाउडर भी डालेंगे। मैंने हल्दी पाउडर दो चम्मच डालूँगी, धनिया पाउडर दो चम्मच, जीरा पाउडर दो चम्मच, लाल मिर्च पाउडर दो चम्मच। दोस्तों मैं यह गरम मसाला पाउडर दो चम्मच डालूँगी। हम सभी मसाला को अच्छे से पाँच मिनट तक ऐसे भुनेंगे।
टमाटर को हम डाल देंगे। पाँच मिनट तक ऐसे भुनेंगे।
दोस्तों पाँच मिनट तक भुनने के बाद हम चिकन को रखे थे, उसको हम डाल देंगे मसाला में। चिकन को अच्छे से पकाएँगे। लकड़ी का चूल्हा का आग ज़्यादा तेज़ होता है तो हम उसका लकड़ी को थोड़ा निकाल देंगे ताकि हमारा चिकन अच्छे से पक जाए। दोस्तों हम ग्रीन मटर उसके ऊपर डाल देंगे। चिकन के साथ हमारा ग्रीन मटर भी अच्छे से पकेगा। दोस्तों हम अच्छे से चिकन को पकाएँगे। मैंने बड़ा बड़ा पीस का साइज़ लिया है तो उसके अंदर से कोई कच्चा ना रह जाए। दोस्तों हमारा चिकन कुरमा अच्छे से बन गया है। हम इसको अभी निकाल देंगे और चावल के लिए देगची बिठाएँगे।
दोस्तों, हमने देगची बिठा दिया है, उसमें पानी भी डाल दिया है और उसमें खुशबू पत्ता भी डाल देंगे। हम चार से पाँच पत्ता डाल देंगे। उसको ढाक देंगे। दोस्तों, मैं यहाँ बिरयानी के लिए डेढ़ किलो जीरा राइस चावल लिया हूँ। हम इसको अच्छे से धो के साफ़ कर देंगे। पानी उबल जाने से हम चावल को डाल देंगे। दोस्तों, मेरा पानी अच्छे से उबल गया है। हम अभी चावल को डाल देंगे। और दोस्तों, हम यहाँ नमक भी डालेंगे। मैं यहाँ दो चम्मच नमक डालूँगी। दोस्तों, आप अपने हिसाब से नमक डालिएगा। और बीच बीच में चेक करिएगा चावल अच्छे से हुआ कि नहीं। हम इसको हिला देंगे और उसको ढाँक देंगे। दोस्तों, हम देखेंगे हमारा चावल कैसा बना है, अच्छे से पका हुआ कि नहीं। दोस्तों, मेरा चावल अच्छे से पक गया है। हम थोड़ा कच्चा रखेंगे, उसको निकालेंगे। हम इसको फिर से हम चूल्हा में दम के लिए बिठाएँगे। तो हम इसका पानी निकाल देंगे। दोस्तों, मेरा चावल अच्छे से पक गया है। हम इसको बड़ा सा बर्तन में निकाल देंगे। दोस्तों, चावल निकल के बाद हम वही देगची को फिर से चूल्हा में बिठाएँगे। उसमें थोड़ा सा घी, रिफाइंड का तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने से दोस्तों, हम यहाँ थोड़ा खड़ा मसाला लिया है, हम इसको डालेंगे और दो मिनट से भूनेंगे। दोस्तों, हम भूनने के बाद हम उसमें चावल डालेंगे। हम स्टेप बाय स्टेप उसमें अब डालेंगे। चावल डाल देंगे अच्छे से चारों तरफ़। उसके बाद हम चिकन भी डालेंगे। दोस्तों, चिकन डालने के बाद हमको फिर से उसके ऊपर चावल भी डालना है। हम अच्छे से चावल को डालेंगे चिकन के ऊपर। और दोस्तों, हमने जो बिरयानी मसाला मिला कर रखे थे प्याज और गाजर में, उसको भी अभी डालेंगे। अच्छे से डालने के बाद हम फिर से उसके ऊपर चावल डालेंगे। बाकी चिकन हमने रखे थे सभी चिकन को इसको भी डाल देंगे। फिर से हम इसके ऊपर चावल डालेंगे। दोस्तों, हम चिकन सभी डाल दिया है और उसके बाद हम बाकी बिरयानी का मसाला भी उसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे।
दोस्तों, मैंने अच्छे से डाल दिया है और उसके ऊपर मैं सौ ग्राम देसी घी डालूँगी। और देसी घी डाल के उसको ढक दूँगी और मैं चूल्हा में राख लाकर सरफेस के ऊपर अच्छे से बिछा के डाल दूँगी। और दोस्तों, हम चूल्हा में पंद्रह मिनट तक ऐसे दम में बिठाएँगे और देखेंगे हमारा बिरयानी किस तरह बना है।
दोस्तों, मेरा बिरयानी एकदम अच्छे से परफेक्ट से बन गया है। दोस्तों, हम चम्मच से उठा के दिखाते हैं आपको हमारा chicken biryani किस तरह से बना है। दोस्तों, हमारा chicken biryani अच्छे से कुक हो गया है और दिखने में जितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ज़्यादा भी टेस्टी है। आप chicken biryani को दही पानी के साथ खाइए या दही सैलड के साथ खाइए, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा।
दोस्तों, हमारा रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, दोस्तों को share करिएगा। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो like karna, share karna, comment karna. और दोस्तों, हम मिलते हैं अगले वीडियो में। खुदा हाफिज़, बाय।